नमस्कार दोस्तों, मैं Rohit लाल। हम लोग इस वीडियो में April माह के 6 April से 10 April तक के महत्वपूर्ण Current Affairs के बारे में जानेंगे। आइए शुरू करते हैं। पहला न्यूज है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि 50 करोड़ से अधिक गरीब और कमजोर नागरिक आयुष्मान भारत के तहत मुफ्त कोविड 19 परीक्षण और उपचार के लिए पात्र होंगे। आइए आयुष्मान भारत के में आयुष्मान भारत के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। आयुष्मान भारत एक सरकारी स्वास्थ्य योजना है। इसके तहत एक परिवार को प्रतिवर्ष पाँच लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा कवर प्रदान किया जाता है। इसका लाभ किसी सरकारी व निजी अस्पताल में लिया जा सकता है। इस योजना को राष्ट्रीय स्वास्थ्य स्वास्थ्य एजेंसी द्वारा लागू किया जा रहा है। आइए नेक्स्ट न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। उड़ीसा सरकार ने हाल ही में यूनिसेफ के साथ मिलकर मो प्रतिभा कार्यक्रम शुरू किया। इस कार्यक्रम का थीम था, कोविड नाइन्टीन के दौरान एक युवा नागरिक होने के नाते मेरी जिम्मेदारी है कि मैं लॉकडाउन के दौरान घर में रहूं। आइए मो प्रतिभा कार्यक्रम के बारे में जान लेते हैं। इस कार्यक्रम का शुरुआत बच्चों को ऑनलाइन प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए किया गया है। बच्चे नारा लेखन, ड्राइंग, लघु कथा लेखन, पेंटिंग इत्यादि प्रतियोगिताओं के लिए हिस्सा ले सकते हैं। आइए यूनिसेफ के बारे में जान लेते हैं। यूनिसेफ का full form United Nation Children Emergency Fund है। यूनिसेफ बाल अधिकारों के लिए संयुक्त राष्ट्र की एक एजेंसी है। इसकी स्थापना 11 दिसंबर 1946 को हुई थी। इसका मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में स्थित है। वर्तमान में यूनिसेफ के अध्यक्ष तोरे हेट्रेम है। यह संस्था विश्व भर में बच्चों की शिक्षा, स्वास्थ्य तथा कल्याण के लिए कार्य करती है। नेक्स्ट न्यूज है, एक अध्ययन से पता चला है कि जिन देशों में बीसीजी टीकाकरण चलाया गया था उन देशों में कोविड नाइन्टीन के प्रभाव कम हुए हैं। आइए बीसीजी वैक्सीन के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। यह टीका सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम का एक हिस्सा है। यह टीका माइकोबैक्टीरियम बोविस का एक जीवित कमजोर रूप है, जिसके कारण जानवरों में टीबी होता है। मनुष्यों में टीबी का कारण माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया है। टीकाकरण कार्यक्रम के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। भारत में विश्व में सबसे ज़्यादा टीबी रोगी हैं। देश में बीसीजी कार्यक्रम 1948 में शुरू किया गया था। बीसीजी ने पहले ही सार्स संक्रमण के खिलाफ अपनी प्रभावशीलता साबित कर दी थी। नेक्स्ट न्यूज है, कैबिनेट ने यह मंजूरी दी है कि एमपी लैड्स को दो वर्ष के लिए स्थगित किया जाएगा। आइए एमपी लैड्स यानी member of parliament local area development scheme के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। इसे उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू किया गया था। इस योजना के तहत प्रत्येक सांसद को प्रतिवर्ष पाँच करोड़ रुपए प्रदान किए जाते हैं। इसका उपयोग स्थानीय क्षेत्र के विकास के लिए किया जाता है। नेक्स्ट न्यूज करुणा पहल के बारे में है, जो आईएएस, आईपीएस और आईआरएस सहित भारत के विभिन्न सिविल सेवाओं के अधिकारियों ने कोरोना वायरस महामारी के विरुद्ध सरकारी प्रयासों को अपना समर्थन देने के लिए करुणा नाम से एक विशेष पहल का शुरुआत किया है।
नेक्स्ट न्यूज है, भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी अनुराग श्रीवास्तव को विदेश मंत्रालय का नया प्रवक्ता नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट न्यूज, प्रवीण राव को 2020-21 के लिए नैसकॉम का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। नैसकॉम का फुल फॉर्म होता है national association of software and service companies. Next news है, केंद्र सरकार ने राज्यों को मेडिकल ऑक्सीजन की आपूर्ति बनाए रखने के लिए निर्देश दिया है। आइए जान लेते हैं, आइए जानते हैं कि मेडिकल ऑक्सीजन क्या है। मेडिकल ऑक्सीजन शुद्ध ऑक्सीजन है, इसमें निन्यानवे पॉइंट पाँच परसेंट शुद्ध ऑक्सीजन होता है। आइए नेक्स्ट न्यूज के बारे में जानते हैं। 7 April को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। आइए डब्ल्यू एच ओ के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन संबंधी समस्याओं पर आपसी सहयोग एवं मानक विकसित करने वाली एक संस्था है। यह संयुक्त राष्ट्र संघ की एक इकाई है जिसकी स्थापना 7 April 1948 को की गई थी। इसके एक सौ तिरानवे सदस्य देश तथा 2 संबद्ध सदस्य देश हैं। इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जेनेवा शहर में स्थित है। भारत भी इसका सदस्य देश है। आइए नेक्स्ट न्यूज के बारे में जानते हैं। Indian council of medical research ने हाल ही में होम टेस्टिंग कोविड नाइन्टीन किट को मंजूरी दी है। इस किट को बायोने नामक एक स्टार्टअप द्वारा डिजाइन किया गया है। आइए आइए थोड़ा बायोने के बारे में जान लेते हैं। इस कंपनी का मुख्यालय बेंगलुरु में है और भारत में नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग लाने वाली पहली कंपनी है। वर्तमान में यह देश की एकमात्र कंपनी है जो व्यक्तिगत जेनेटिक और माइक्रोबायोम परीक्षण की पेशकश कर रही है। आइए नेक्स्ट जनरेशन सीक्वेंसिंग के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। यह वह तकनीक है जिसके द्वारा किसी व्यक्ति को डीएनए अणुओं के अनुक्रम को निर्धारित किया जा सकता है। यह तकनीक मूल रूप से डीएनए अणु के चार आधारों के क्रम को निर्धारित करती है, जैसे कि adenine, cytosine, guanine, thymine. Next news है, विश्व बौद्धिक संपदा यानी world intellectual property organisation WIPO के अनुसार वर्ष 2019 में अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट हेतु आवेदन करने में चीन प्रथम स्थान पर रहा। आइए वीपो के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। वीपो बौद्धिक संपदा सेवाओं, नीति, सूचना और सहयोग के लिए एक वैश्विक मंच है। यह संगठन एक सौ इक्यानवे सदस्य देशों के साथ संयुक्त राष्ट्र की एक स्व वित्त पोषित एजेंसी है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। आइए नेक्स्ट न्यूज के बारे में जान लेते हैं। प्रसिद्ध अमेरिकी बास्केटबॉल खिलाड़ी कोबी ब्रायंट और पूर्व अंतर्राष्ट्रीय बास्केटबॉल महासंघ के महासचिव पैट्रिक बाउमन दोनों को मरणोपरांत basketball Naismith memorial hall of fame में शामिल किया गया है। नेक्स्ट न्यूज है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात हेरोल्ड वानुअतु से टकराया। वानुअतु दक्षिण प्रशांत द्वीप का एक देश है। नेक्स्ट न्यूज है, दक्षिण सरकार ने कोविड नाइन्टीन को नियंत्रित करने के लिए पाँच टी योजना की घोषणा की है। ये पाँच टी का मतलब है testing, tracing, team work, treatment, tracking and monitoring.
नेक्स्ट न्यूज अभी तबलीगी जमात से रिलेटेड है, जो अभी फिलहाल बहुत ज़्यादा न्यूज में रहा है। तबलीगी जमात के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तबलीगी जमात अर्थात धर्म प्रचारकों की सोसाइटी है। इसकी स्थापना देवबंद इस्लामिक विद्वान मोहम्मद इलियास अल कंधवा अल कंधलावी ने भारत में वर्ष 1926 में की थी। मेवात उत्तर पश्चिम भारत में हरियाणा और राजस्थान राज्यों का एक ऐतिहासिक क्षेत्र था। नेक्स्ट न्यूज है, विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था जापान ने कोविड नाइन्टीन महामारी का मुकाबला करने के लिए आपातकाल की घोषणा की है। वर्तमान में जापान के प्रधानमंत्री सिजो शिंजो आबे है। नेक्स्ट न्यूज है, सरकार ने बैंक बोर्ड ब्यूरो के सदस्यों का कार्यकाल दो वर्ष तक के लिए बढ़ा दिया है। आइए इस बोर्ड के बारे में जान लेते हैं। यह बोर्ड राज्य के बैंकों और वित्तीय संस्थानों के शीर्ष पदों के लिए नियुक्ति का कार्य करता है। बीपी शर्मा इसके अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में कार्य करते रहेंगे। सिडबी ने सेफ प्लस ऋण योजना शुरू की। इस योजना के तहत लघु व मध्यम उद्यमों को आपातकालीन ऋण मुहैया कराया जाएगा। SIDBI assistant to financial emergency safe plus. आइए सिडबी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। भारत की स्वतंत्र वित्तीय संस्था है जिसकी स्थापना सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्योगों की वृद्धि एवं विकास के लक्ष्य से की गई थी। यह लघु उद्योग क्षेत्र के संवर्धन, वित्त पोषण और विकास तथा इसी तरह की गतिविधियों में लगी अन्य संस्थाओं के कार्यों में तालमेल के लिए एक प्रमुख विकास वित्तीय संस्था है। इसकी स्थापना 2 अप्रैल 1990 को हुआ था। भारत ने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन के निर्यात पर लगाए गए अपने पूर्व के प्रतिबंध को समाप्त कर इसके निर्यात की अनुमति दे दी है। आइए हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन के बारे में जानते हैं। हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन एक मलेरिया रोधी दवा है। यह क्लोरोक्वीन का एक यौगिक है जिसे क्लोरोक्वीन से कम विषाक्त माना जाता है। नेक्स्ट न्यूज है, गुजरात के जूनागढ़ जिले के एक किसान वैज्ञानिक श्री वल्लभ भाई वस्तम भाई मारवानिया ने बायोफोर्टिफाइड गाजर विकसित की है। इस गाजर को स्थानीय रूप से मधुबन गाजर कहा जाता है। यह बीटा कैरोटीन और आयरन से भरपूर होता है। वल्लभ भाई वस्तम भाई मारवानिया को कृषि के क्षेत्र में गाजर के लिए विशिष्ट योगदान के लिए 2019 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट न्यूज है, भारत सरकार ने आईगॉट पोर्टल नामक एक ऑनलाइन प्रशिक्षण मॉड्यूल लॉन्च किया है। आईगोट का पूर्ण स्वरूप इंटीग्रेटेड गवर्नमेंटल ऑनलाइन ट्रेनिंग है। इसे मानव संसाधन विकास मंत्रालय के दीक्षा प्लेटफॉर्म पर लॉन्च किया गया है। यह पोर्टल फ्रंटलाइन कर्मियों की प्रशिक्षण आवश्यकताओं की देखभाल करेगा। नेक्स्ट न्यूज है, वैज्ञानिक व प्रौद्योगिकी विभाग ने हाल ही में Jawaharlal Nehru centre for advance scientific research द्वारा विकसित एंटी माइक्रोबियल कोटिंग को मंजूरी दी है। आइए एंटी माइक्रोबियल कोटिंग के बारे में जान लेते हैं। एंटी माइक्रोबियल कोटिंग को कपड़ा, प्लास्टिक आदि जैसी सतहों पर लगाया जाता है। यह कोटिंग रोगाणुओं को नष्ट कर देती है जब वे इसके संपर्क में आते हैं। इसमें फंगस, बैक्टीरिया, वायरस जैसे इन्फ्लुएंजा वायरस, कोविड नाइन्टीन आदि शामिल हैं। नेक्स्ट न्यूज है, 9 अप्रैल को सीआरपीएफ ने शौर्य दिवस के रूप में मनाया। 9 अप्रैल 1965 के दिन सीआरपीएफ की एक छोटी टुकड़ी ने पाकिस्तान ब्रिगेड के आक्रमण को विफल कर दिया था। दरअसल गुजरात के रन ऑफ कच्छ में सीआरपीएफ ने 45 पाकिस्तान के 34 सैनिकों को मार गिराया था।
आइए थोड़ा सीआरपीएफ के बारे में जान लेते हैं। भारत में सबसे बड़ी केंद्रीय अर्धसैनिक बल है। यह गृह मंत्रालय के तहत काम करता है। यह उन्नीस सौ उनचालीस में क्राउन प्रतिनिधि पुलिस के तहत स्थापित किया गया था, लेकिन आज़ादी के बाद इसे सीआरपीएफ अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत पुलिस बल बनाया गया। नेक्स्ट न्यूज है 10 April विश्व होम्योपैथी दिवस से रिलेटेड है। विश्व भर में 10 April को विश्व होम्योपैथी दिवस के रूप में मनाया जाता है। होम्योपैथी के संस्थापक जर्मनी के doctor Christian Friedrich Samuel Hahnemann के जन्मदिन के उपलक्ष्य में यह दिवस मनाया जाता है। हमने इस वीडियो में 6 से 10 April तक के important current affair न्यूज और उस न्यूज से उस न्यूज से रिलेटेड संस्था तथा टर्म के बारे में भी जानने का कोशिश किया है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।